नमस्कार शिक्षार्थियों, पिछले व्याख्यान में हमने पारिवारिक संसाधन प्रबंधन एवं उद्यमिता विकास विषय के अंतर्गत प्रथम खंड पारिवारिक संसाधन प्रबंधन की प्रथम इकाई में पारिवारिक संसाधन प्रबंधन प्रणाली एवं प्रक्रिया के बारे में चर्चा करी थी। आज हम प्रथम खंड पारिवारिक संसाधन प्रबंधन की दूसरी इकाई के अंतर्गत समय प्रबंधन के बारे में बातचीत करेंगे। अगर आप जीवन में कुछ हासिल करना चाहते हैं, कुछ बनना चाहते हैं, तो आपके लिए यह अनिवार्य कि आप समय के महत्व को समझें। समय इस संसार में जीवन की अन्य सभी वस्तुओं, यहाँ तक कि धन से भी अधिक शक्तिशाली अमूल्य वस्तु है। यदि एक बार कीमती समय चला जाता है तो लौटकर कभी वापस नहीं आता। प्रत्येक व्यक्ति की दैनिक दिनचर्या समय के अनुसार आयोजित होनी चाहिए और कभी भी अपने कार्य को टालना नहीं चाहिए। परिवार के समय का समायोजन करना एक गृहिणी के लिए जटिल समस्या होती है, क्योंकि उसे परिवार के सभी कार्यों को कुशलतापूर्वक सीमित समय के अंतर्गत संपन्न करना पड़ता है। गृह व्यवस्था में समय प्रबंधन का अर्थ होता है कि परिवार की विभिन्न क्रियाओं में समय का समुचित विभाजन करना ताकि परिवार और उसके सदस्यों को अधिकतम लक्ष्य पूरा हो सके। जब हम समय के बारे में बात करते हैं, समय एक महत्वपूर्ण संसाधन है जिसका उपयोग प्रत्येक व्यक्ति अपनी इच्छा अनुसार करता है। समय प्रबंधन का ज्ञान होना हर व्यक्ति के लिए महत्वपूर्ण है। समय को कुछ शोधकर्ताओं व वैज्ञानिकों के मानवीय व कुछ ने अमानवीय साधन माना है, परंतु दोनों ही स्थितियों में यह एक महत्वपूर्ण और सीमित साधन है। अलग अलग शोधकर्ताओं व वैज्ञानिकों ने मानवीय संसाधन और अमानवीय संसाधनों का वर्गीकरण किया है। निकिल व डॉर्से के अनुसार मानवीय संसाधन के अंतर्गत बुद्धि, ज्ञान, रुचि, शक्ति, कौशल एवं अभिवृत्तियाँ आती हैं। अमानवीय संसाधन के अंदर सामुदायिक सुविधाएँ, समय, धन व अन्य वस्तुएँ आती हैं। ग्रॉस एवं क्रेंडल के अनुसार मानवीय संसाधन के अंतर्गत रुचियाँ, कौशल, ज्ञान, योग्यताएँ, सैन्य शक्ति, अभिवृत्तियाँ आदि आती हैं। अमानवीय संसाधन के अंतर्गत सामुदायिक सेवाएँ, धन आदि अमानवीय संसाधन के अंतर्गत हैं। जब हम समय प्रबंधन के इतिहास के बारे में बात करते हैं, विभिन्न कार्यों को करने के लिए लगाए गए समय और उसको करने के क्रम को सोच विचार कर व्यवस्थित करना समय प्रबंधन कहलाता है। समुचित समय प्रबंधन में दक्षता मिलती है।
उत्पादकता बढ़ती है और कार्य सही समय पर पूर्ण होते हैं। लोगों ने हमेशा चीज़ों को बेहतर करने और अधिक कुशल तरीकों की खोज की है। प्रबंधन भी इनमें से एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें समय समय पर कई तरह के बदलाव हुए हैं। फ्रेडरिक विंस्लो टेलर को आमतौर पर वैज्ञानिक प्रबंधन का जनक माना जाता है। उन्होंने 1911 में अपनी पुस्तक the principles of scientific management लिखी, जो फ्रैंक व लिलियन गिलब्रेथ के काम के साथ मिलकर आज के समय प्रबंधन के लिए लॉन्चिंग पैड बन गई है। समय प्रबंधन में निम्नलिखित बिंदु शामिल होते हैं, जैसे प्रभावशीलता के अनुकूल वातावरण बनाना, प्राथमिकताओं की स्थापना, गैर प्राथमिकताओं का पर खर्च किए समय की कमी की संबंधित प्रक्रिया, लक्ष्यों का क्रियान्वयन। अब हम यहाँ पर समय के प्रकार के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम गुणवत्ता समय के बारे में बातचीत करते हैं। इस समय की आधुनिक परिप्रेक्ष्य में सबसे अधिक इसकी मांग रहती है। आजकल की व्यस्त दिनचर्या में समय का दायरा सीमित होता है। एक निश्चित अवधि के अंतर्गत विभिन्न काम निपटाने होते हैं। गुणवत्ता समय का तात्पर्य उस समय से है जो आप पूर्णतः अपने परिवार को देते हैं। उदाहरण के लिए, परिवार के साथ गुणवत्तापूर्वक समय बिताना, जैसे बच्चों को घुमाना, पिकनिक इत्यादि। यह समय सिर्फ़ मनोरंजन का नहीं, बल्कि भावात्मक जुड़ाव व आपसी प्रेम व सौहार्द का भी प्रतीक है। अब हम मनोवैज्ञानिक समय की बात करते हैं। इस समय को एक अनुभव की भांति लिया जाता है। जैसे यदि आप किसी परिणाम की प्रतीक्षा करते हैं तो उस क्षण एक क्षण भी आपको एक घंटे के समान लगता है, परंतु अवकाश के क्षणों में यह समय जल्दी बीतता है। जब हम जैविक समय की बात करते हैं, इस समय का तात्पर्य जीवों के भीतर एक निश्चित समय पर होने वाली गतिविधि से है। जैसे सुबह होने पर नींद खुलना, रात होने पर नींद आना, भूख लगना आदि, यह सब जैविक समय के कारण होता है। समय सीमा समय सीमा का अर्थ भिन्न भिन्न प्रयोजनों के लिए किया जाता है। जैसे परीक्षा भवन में हमें एक निश्चित अवधि में प्रश्न पत्र को हल करना होता है। वैसे ही एक गृहिणी को सभी दैनिक कार्यों का समय निश्चित करना पड़ता है, जो कि उसे 24 घंटे के अंतर्गत ही करने होते हैं। इस समय के अंतर्गत गृहिणी अपने कार्यों का निर्वहन करती है। जब हम समय प्रबंधन की बात करते हैं, समय प्रबंधन का अर्थ होता है कि परिवार की विभिन्न क्रियाओं में समय का विभाजन करना ताकि परिवार और उसके सदस्यों का अधिकतम लक्ष्य प्राप्त हो सके। एक गृहिणी को 24 घंटे के अंदर प्राय निम्नलिखित क्रियाएँ करनी पड़ती हैं।
जैसे परिवार के लिए भोजन बनाना, घर की सफ़ाई एवं साज सज्जा, परिवार के सदस्यों की देखभाल, पारिवारिक बजट बनाना व उसका हिसाब रखना, बच्चों के लिए शिक्षा व्यवस्था करना, सामाजिक एवं धार्मिक कार्यों में सम्मिलित होना व उनका आयोजन करना, निर्देशन और स्वयं की देखभाल। समय प्रबंधन से संबंधित कुछ अवधारणाएँ हैं, जिसमें पहली है परियोजना प्रबंधन। समय प्रबंधन को आमतौर पर प्रोजेक्ट की योजना व समय सारणी के रूप जाना जाता है। समय प्रबंधन को परियोजना प्रबंधन से पहचाने जाने वाले मुख्य कार्यों में से एक के रूप में भी पहचाना गया है। ध्यान प्रबंधन यह संज्ञात्मक संसाधनों के प्रबंधन से संबंधित है और विशेष रूप से उस समय जब मनुष्य अपने व अन्य कर्मियों के मस्तिष्क को कुछ गतिविधियों के संचालन हेतु व्यवस्थित करता है। पारिवारिक जीवन चक्र की विभिन्न अवस्थाएँ में समय की आवश्यकता होती है। प्रत्येक परिवार में समय की मात्रा सीमित रहती है और उतने ही समय में अनेक कार्य करने पड़ते हैं। समय की आवश्यकता पारिवारिक जीवन चक्र की अवस्था पर निर्भर करती है। इसलिए पारिवारिक जीवन चक्र की विभिन्न अवस्थाओं में समय की मांग को समझना आवश्यक हो जाता है। प्रथम अवस्था प्रथम अवस्था में परिवार में केवल नवविवाहित पति पत्नी ही होते हैं। इस अवस्था में एक दूसरे को समझने का प्रयास करते हैं। वे दोनों परिवार के जीवन लक्ष्यों को निर्माण करते हैं, आपसी संयोजन का प्रयत्न करते हैं। इस अवस्था में गृहिणी का कार्यभार हल्का होता है, अतः उनके सामने समय व्यवस्थापन की समस्या नहीं होती। यदि गृहिणी इस अवधि में नौकरी करती है तो कार्यभार कुछ अधिक रहता है। दूसरी अवस्था के अंतर्गत परिवार में बच्चों का आगमन होता है। छोटे बच्चों के पालन पोषण तथा देखभाल में गृहिणी को अधिक समय देना पड़ता है। विभिन्न सर्वेक्षणों के आधार पर यह ज्ञात हुआ है कि यदि एक परिवार में एक वर्ष से कम आयु के बच्चे हैं तो गृहिणी को सप्ताह में 21 से 25 घंटे का समय बच्चों की देखरेख में व्यतीत करना पड़ता है। एक से नौ वर्ष की आयु के बच्चों के लिए सप्ताह में तेरह घंटे का समय देना पड़ता है। जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं, समय की मांग उनकी देखरेख पर कम होती जाती है। तीसरी अवस्था, इस अवस्था में बच्चे बड़े होकर घर की ज़िम्मेदारी समझने लगते हैं और परिवार की विभिन्न क्रियाओं में हाथ बटाने लगते हैं। पति पत्नी निर्माण संबंधी क्रियाओं की योजना बनाते हैं, उन्हें क्रियान्वित करते हैं तथा बच्चे उनका मूल्यांकन करने में मदद करने लगते हैं। चौथी अवस्था, इस अवस्था में या तो बच्चे उच्च कक्षा में होते हैं या आत्मनिर्भर हो जाते हैं। इस अवस्था में कुछ बच्चों की शादी भी हो जाती है, यदि वे पढ़ते रहते हैं तो गृहिणी के ऊपर जिम्मेदारियाँ होती हैं। अन्यथा पढ़ने के बाद यदि वे आत्मनिर्भर हो जाते हैं तो गृहिणी के पास काफ़ी समय होता है।
पांचवी अवस्था, इस समय तक बच्चों की शादी हो जाती है तथा वे आत्मनिर्भर हो जाते हैं। गृहिणी की पूरी ज़िम्मेदारी समाप्त हो जाती हैं और वह इच्छा अनुसार अपने समय का उपयोग करने लगते हैं। अब हम यहाँ पर समय प्रबंधन के चरणों के बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें कि सबसे पहले समय आयोजन आयोजन प्रक्रिया का नियंत्रण, मूल्यांकन। जब हम समय आयोजन की बात करते हैं, इसमें समय व्यवस्थापन की अंतर्गत समय का आयोजन एवं उनका कार्यकाल दोनों ही सम्मिलित हैं। समय आयोजन से यह प्रदर्शित होता है कि कोई व्यक्ति किसी विशिष्ट समय अवधि में क्या करता है, जैसे प्रातः एवं साय अथवा पूरे दिन में या सप्ताह में। समय एवं क्रियाओं का आयोजन करने के कुछ सुझाव हैं, जिसमें कि हमारा समय मूल्य है। आयोजन में महत्वपूर्ण कामों की प्राथमिकता दी जानी चाहिए। आयोजन की आवश्यकताओं, रुचियों, कार्य की दक्षता एवं रिक्त समय की दृष्टि से सर्वाधिक कार्यों का क्रम निर्धारित किया जाना चाहिए। यथासंभव कार्य को सामूहिकरण एवं भली प्रकार किया जाए जिससे समय की बचत हो सके। प्रत्येक कार्य को सफलतापूर्वक एवं भली प्रकार संपन्न करने के लिए पर्याप्त समय का प्राविधान किया जाए। समय का आयोजन इस प्रकार किया जाए कि व्यक्तिगत रुचियों तथा सामूहिक पारिवारिक क्रियाओं के लिए कुछ समय मिल सके। कार्य का विभाजन इस प्रकार किया जाए कि परिवार के प्रत्येक सदस्य को पर्याप्त पारिवारिक उत्तरदायित्व वहन करने को मिले। योजना पर्याप्त रूप से परिवर्तनशील हो ताकि विशेष आकस्मिक परिस्थितियाँ अप्रत्याशित अवरोधों अथवा दैनिक या साप्ताहिक आयोजनों में परिवर्तन के अनुसार उसमें परिवर्तन किया जा सके। योजना निर्माण के चार चरण हैं। प्रथम चरण, सर्वप्रथम परिवार की दैनिक, साप्ताहिक, विशिष्ट, मौसमी तथा मनोरंजन क्रियाओं की एक सूची बना लेनी चाहिए। द्वितीय चरण में इसके पश्चात दैनिक तथा नियमित कार्यों की योजना बना लेनी चाहिए। निश्चित समय कार्यों को रेखांकित अथवा तारांकित करके योजना का प्रारूप तैयार होता है, जिसके अंतर्गत शेष योजना का निर्धारण करना होता है। इसमें भोजन बनाने, परोसने, नाश्ता रखने, बच्चों व परिवारों के सदस्यों को विद्यालय या कार्य पर जाने आदि के कार्य अंकित करते हैं। दैनिक कार्यों का आयोजन करने के पश्चात साप्ताहिक कार्यों के लिए प्रातः एवं सायंकाल के समय में रिक्त समय छोड़ दिया जाता है। तृतीय चरण में दैनिक एवं साप्ताहिक योजनाओं को पूर्ण करता है। योजना के इस भाग में साप्ताहिक, विशिष्ट तथा मौसमी कार्यों को दैनिक परियोजना के रिक्त समय के स्थान दिया जाता है। चतुर्थ चरण में कौन व्यक्ति कौन सा कार्य करेगा यह निर्धारित करते हैं। इस निर्धारण करने के लिए सामूहिक चर्चा की आवश्यकता होती है। यदि उचित हो तो चर्चा करने का कार्य द्वितीय एवं तृतीय चरण के अंतर्गत भी किया जा सकता है, क्योंकि सामान्यतः कार्य के क्रम तथा समय निर्धारण करते समय ही इनसे संबंधित निर्णयों को लिया जाता है। समय आयोजन के क्रियान्वयन पर नियंत्रण। आयोजन के निर्माण के पश्चात उसे सफलतापूर्वक क्रियान्वित करना होता है। आयोजन चाहे मौखिक हो या लिखित, उसकी उपदेयता उसकी व्यवहारिकता में ही निर्भर करती है। यह सामान्य स्थिति में तथा कतिपय परिवर्तन के साथ असामान्य स्थिति में व्यवहारशील होनी चाहिए। किसी भी प्रकार की स्थिति क्यों न उपस्थित हो जाए, एक अच्छी योजना सदैव पथ प्रदर्शक का कार्य करती है। अवरोधों की उपस्थिति में तो अपने समय अवरोधों को समायुक्त करने की गृहिणी की कुशलता अनेक गतिविधियों पर नियंत्रण रखने में सहायता प्रदान करती है। बीमारी के कारण, बाहरी कार्य के कारण अथवा वस्तुएँ बाज़ार से क्रय करने के कारण घर से बाहर जाना हो तो आवश्यक कार्य को छोड़कर कुछ कार्य द्वारा स्थगित करना पड़ता है। यदि ऐसा करना उचित प्रतीत न हो तो कार्य की गति में अधिक तीव्रता लाकर एक दिन के लिए सतर में परिवर्तन करके, सायकाल करके अथवा परिवार के अन्य सदस्यों से सहायता लेकर कार्य की पूर्ति की जा सकती है। समय योजनाओं का मूल्यांकन। मूल्यांकन योजना निर्माण एवं क्रियान्वयन में तथा परिणामों के लिए आवश्यक होता है। समय व्यवस्थापन में लक्ष्यों की प्राप्ति हेतु संभावित विधियों का आयोजन करने से, जैसे दैनिक जीवन के समय व कार्य संबंधित मांगों की पूर्ति हेतु अवकाश की क्रियाओं एवं मानसिक वृद्धि की संतुष्टि हेतु एक कार्य से समय बचाकर दूसरे कार्य करने हेतु सर्वोत्तम विधि की खोज करने के लिए एक व्यक्ति कार्य करने के लिए अनेक विधियों को सतत मूल्यांकन करता रहता है। समय प्रबंधन के निर्धारक तत्व हैं, जैसे समय मूल्य एवं समय व्यय करने के तरीके, कार्य के मानक, अवकाश काल के मानक, दैनिक कार्य का क्रम, जीवन वक्र, कार्य वक्र, कार्यभार। अभी तक हमने समय प्रबंधन के बारे में जो भी पढ़ा, उससे यह निष्कर्ष निकलता है कि परिवार में समय का समायोजन करना एक गृहिणी के लिए जटिल समस्या होती है, क्योंकि उसे परिवार के सभी कार्य को कुशलतापूर्वक सीमित समय के अंतर्गत संपन्न करना पड़ता है। विभिन्न क्रियाओं को समय के अनुसार विभाजित कर हम अपने निर्धारित लक्ष्य को गुणवत्तापूर्वक प्राप्त कर सकते हैं। इस अध्याय में आपने समय व्यवस्थापन के बारे में जाना, इसके साथ ही समय व्यवस्थापन की प्रक्रिया को आपने समझा और जाना कि समय व्यवस्थापन किन किन कारणों पर निर्भर करता है।